एटीएम बदलकर चौवालीस हजार की ठगी केस दर्ज। रकम निकासी के दौरान टेक्निकल दिक्कत का फायदा उठाकर आरोपी ने बदल दी एटीएम कार्ड। निचलौल शहर के एक बैंक में एटीएम कार्ड बदलकर चौवालीस हजार रुपये की ठगी करने का मामला सामने आया है, जिस मामले में पुलिस ने पीड़ित की लिखित शिकायती पत्र पर आरोपी के खिलाफ बुधवार को संबंधित धाराओं में केस दर्ज कर जांच पड़ताल में जुट गई है। चौक थाना क्षेत्र के दुधराई गांव निवासी मंजेश गौतम ने पुलिस को बताया है कि वह निचलौल शहर के पंजाब नेशनल बैंक से एटीएम से रकम निकासी करने के लिए पहुंचे थे, जहां पर एटीएम मशीन में रकम निकालने के लिए एटीएम कार्ड डाला, लेकिन टेक्निकल दिक्कत की वजह से रकम की निकासी नहीं हुई। इसी बीच पीछे खड़े एक व्यक्ति ने बगल में आकर खड़ा हो गया, फिर चकमा देकर एटीएम कार्ड बदल ली। दोनों एटीएम कार्ड एक जैसा होने के चलते उन्हें कार्ड बदलने की जानकारी नहीं हो सकी। फिर वह घर चले गए, जहां पर उनकी नज़र एटीएम पर लिखे नाम पर पड़ा तो वो घबरा गए। फिर वह दूसरे दिन बैंक पहुंचे और इसकी शिकायत शाखा प्रबंधक से की तो पता चला कि उनके एटीएम कार्ड से चौवालीस हजार रुपये की निकासी कर ली गई है। इस संबंध में निचलौल थाना प्रभारी आनंद कुमार गुप्ता ने कहा कि मामले में पीड़ित मंजेश गौतम की शिकायत पर एक अज्ञात आरोपी के खिलाफ धोखाधड़ी का केस दर्ज कर जांच पड़ताल की जा रही है।